नमस्कार छात्रों, आज हम फिर से एक नया MCQ लेके आए हैं। ये class 10 के Kshitij बुक का छाया मत छूना Chapter 7 का है। पहला MCQ है, उचित अवसर पर ना मिलकर बाद में मिलने वाली खुशी कैसी प्रतीत होती है? निराशजनक, व्यर्थ, काल्पनिक या संतोषजनक? और इसका सही ऑप्शन है व्यर्थ। नेक्स्ट सवाल पर चलते हैं। पुरानी मीठी यादों के साथ लगी सुहानी सुगंध कवि के तन मन को क्या बना देती है? सुस्त, रंगीन, चंचल या मस्त? इसका सही ऑप्शन है मस्त। तो मस्त बना देती है कवि के तन मन को पुरानी मीठी यादें। अगले सवाल पर चलते हैं। छाया मत छूना कविता के लेखक कौन है? हरिवंश राय बच्चन, महावीर प्रसाद द्विवेदी, गिरिजा कुमार माथुर या इनमें से कोई नहीं? तो बच्चों, ये आपको याद रखना पड़ेगा, छाया मत छूना कविता के लेखक गिरिजा कुमार माथुर हैं। अगले सवाल पर चलते हैं। गिरिजा कुमार माथुर किस धारा के कवि हैं? छायावादी युग, भारतेंदु युग, नई कविता या उपमें से कोई नहीं? ये भी एक इंपॉर्टेंट MCQ है, याद रखना पड़ेगा आपको। गिरिजा कुमार माथुर नई कविता के धारा के कवि हैं। अगले सवाल पे चलते हैं। रंस बसंत जीवन के किन दिनों का प्रतीक है? निराश, बुरे, सुहाने या इनमें से कोई नहीं? तो बच्चों, इसका जवाब है सुहाने दिनों के प्रतीक है। नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। कवि पुरानी स्मृतियों को याद ना करने को कहता है क्योंकि सुख दोगुना हो जाएगा, दोनों दुगने हो जाएंगे, दुख दोगुना हो जाएगा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है दुख दोगुना हो जाएगा। अगले सवाल पर चलते हैं। गिरिजा कुमार माथुर का जन्म कहाँ हुआ था? लखनऊ में, भोपाल में, गुना में या ग्वालियर में? तो बच्चों, ये भी एक इम्पॉर्टेंट MCQ है, आपको याद रखना पड़ेगा। गिरिजा कुमार माथुर जी का जन्म गुना में हुआ था। अगले सवाल पे चलते हैं। गिरिजा कुमार माथुर का जन्म कब हुआ? 1918, 1920, 1940 या 1930?
ये भी एक इंपॉर्टेंट MCQ है, आपको याद रखना पड़ेगा कि गिरिजा कुमार माथुर जी का जन्म 1918 में हुआ था। अगले सवाल पर चलते हैं। हर सुख में क्या छिपा रहता है? दुख, दर्द, प्रेम या याद? तो इसका सही जवाब है हर सुख में दुख छुपा रहता है। अगले सवाल पर चलते हैं। पुरानी मीठी यादों में जीने का परिणाम कैसा होता है? दुखमय, सुखद, अभावपूर्ण या उल्लासपूर्ण? इसका सही जवाब है दुखमय। अगले सवाल पर चलते हैं। शरद रात किसका प्रतीक है? धन का, ठंड का, प्रेम का या खुशियों का? शरद रात खुशियों का प्रतीक है। अगले सवाल पर चलते हैं। कविता में छाया का अर्थ क्या है? दुख, पुरानी मीठी यादें, परछाई या परेशानी? कविता में छाया का जो अर्थ है वो है पुरानी मीठी यादें, जिनको कवि बार बार कहता है कि मत छुइए। हर चंद्रिका में छिपी एक रात कृष्णा है, पंक्ति से कवि क्या कहना चाहता है? कुछ कह नहीं सकते, सुख के बाद दुख आता है, अंधेरी रात का वर्णन कर रहा है, चांदनी रात का वर्णन कर रहा है। इसमें कवि ये कहना चाहता है कि सुख के बाद हमें दुख आता है। अगले सवाल पर चलते हैं। किसे याद करके कवि के मन में मन भावन चित्र उभरते हैं? प्रकृति को, रंग बिरंगी यादों को, मित्रों को या इनमें से कोई नहीं? तो बच्चों, इसका भी सही जवाब है रंग बिरंगी यादों को। याद रखना, इस चैप्टर के जितने भी एमसीक्यूज या क्वेश्चन आंसर्स आएंगे उसमें पुरानी यादें से रिलेटेड ही आंसर्स ज़्यादातर होंगे। अगले सवाल पे चलते हैं। चांदनी रात को देखकर कवि को किसकी याद आती है? सांसारिक सुख, प्रेमिका के केशों में गूंथे फूल, माँ की या इनमें से कोई नहीं? ये इंपॉर्टेंट MCQ है, ये याद रखना। चांदनी रात को देखकर कवि को प्रेमिका के केशों में गूंथे फूल की याद आती है। अगले सवाल पे चलते हैं। वसंत के समय फूल ना खिलने का क्या आशय है? समय पर फूल का ना खिलना, सूखा पड़ना, सुख प्राप्त न होना या उचित अवसर का लाभ ना मिलना। इसका सही जवाब है उचित अवसर का लाभ ना मिलना। अगले सवाल पर चलते हैं।
कवि ने किन यादों में जाने से मना किया है? पुरानी मीठी यादों में, कड़वी यादों में, सुनहरी यादों में या इनमें से कोई नहीं? कवि ने, हम बार बार इस एमसीक्यू में देख रहे हैं, यही स्पेसिफिक वर्ड्स आते हैं, तो कवि ने पुरानी मीठी यादों में जाने से, जीने से मना किया है। अगले सवाल पर चलते हैं। जब मनुष्य का मन दुविधाओं से भर जाता है तो क्या होता है? वह घर से भाग जाता है, या वह रोने लगता है, या वह लड़ने लगता है, या या तब उसे कोई रास्ता ही नहीं सूझता। ये इंपॉर्टेंट MCQ है। जब मनुष्य का मन दुविधाओं से भर जाता है तो उसे कोई रास्ता नहीं सूझता। सही ऑप्शन इसका ये है। अगले सवाल पे चलते हैं। कविता में मृग तृष्णा किसे कहा गया है? समृद्धि को, जल को, प्रभुता को या इनमें से कोई नहीं? ये भी क्वेश्चन जो है बार बार आता है, इसको याद रखिएगा। कविता में मृग तृष्णा प्रभुता को कहा गया है। अगले सवाल पे चलते हैं। यामिनी शब्द का अर्थ क्या है? काली घटा, तारों भरी चांदनी रात, यम का दूत या यम देवता? तो बच्चों, यामिनी शब्द का जो अर्थ होता है वो होता है तारों भरी चांदनी रात। अगले सवाल पे चलते हैं। सरमाया शब्द का अर्थ क्या है? सामान, सम्मान, पूंजी या इनमें से कोई नहीं? ये भी एक इंपॉर्टेंट MCQ है। सरमाया शब्द का जो अर्थ है वो होता है पूंजी। अगले सवाल पे चलते हैं। कुंतल शब्द का क्या अर्थ है? सौ किलो, काला, लंबे केश या इनमें से कोई नहीं? ये भी एक इंपॉर्टेंट MCQ है। कुंतल शब्द का अर्थ लंबे केश है। अगले सवाल पर चलते हैं। छाया किसका प्रतीक है? पुरानी स्मृतियों का, शरीर का प्रतिबिंब, व्यक्ति का या इनमें से कोई नहीं? तो छाया जो है वो पुराने स्मृतियों का प्रतीक है। अगले सवाल पर चलते हैं। लास्ट सवाल है, कवि जीवन में क्या पाने के लिए दौड़ता रहा? यश, खुशी, धन या इनमें से कोई नहीं? बच्चों, इसका सही जवाब है यश। और अगर आपको बच्चों ये MCQ अच्छा लग रहा है, इस टाइप के MCQs आपको आपके बाकी चैप्टर्स के लिए भी चाहिए, प्लीज़ कमेंट कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, वीडियोस लाइक कीजिए और मैं कोशिश करके सारे चैप्टर्स कवर करूंगा। धन्यवाद।